नमस्कार, बड़े दिनों बाद आज हमने देखा मालवा में सभी एक साथ भोजन कर रहे होते हैं और मेहमान भी आए हुए होते हैं। देवी Ahilya सबको भोजन परोस रही होती है। युवराज खंडेराव आते हैं खाना खाने के लिए और द्वारकाबाई साहेब तुरंत मौका ना गवाते हुए युवराज का परिचय कराना चाहती है पार्वती से और कहती है, पार्वती हैं हमारे दूर की मौसी की बेटी हैं। दूर की मौसी कौन है जो पास ही बैठी है? यशोदा। और ये गावेड़कर साहब हैं, इनके पिता हैं, ठीक है, अभिवादन होता है, ठीक है। उसके बाद में देवी Ahilya सबको भोजन परोस रही होती है, कहती है आप लीजिए आप लीजिए, सबको दे रही होती है और अपने हाथों से जो मावा बाटी बनाई थी वो युवराज को चखाती हैं और कहती हैं कि मैंने अपने हाथों से बनाई थी क्योंकि आज आपका पहला दिन था, मतलब आपने अकेले दरबार संभाला, पूरी जिम्मेदारी संभाली, मुझे बहुत अच्छा लगा और इसलिए बनाई थी, आपको चखाने के लिए लाई थी, कैसे बनी है। फिर युवराज जहन में लाते हैं वही बात कि हाँ कैसे मैंने देवी Ahilya को भगा दिया था गुस्से में वहाँ से। फिर कहते हैं तुम इसलिए आई थी? वो कहती हैं हाँ ठीक है, रख देती हैं। और युवराज सोच रहे होते हैं मैं कितना गंदा हूँ, कितना गलत करता हूँ इसके साथ, ये कितनी अच्छी है। और हरकू बाई भी ज़रा सी भी मतलब कि एक मिनट की देरी नहीं करती और कहती है द्वारका बाई साहेब की बातों को जान गई इसलिए गौतम भाई साहेब से कि देखो Ahilya कितना ख्याल रखती है, हर किसी की चीज़ का ध्यान रखती है और युवराज का ख़ास तौर पर। युवराज क्या काम कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं ये भी देखती है, मगर क्या चीज़ ज़रूरत है उनकी वो भी देखती हैं उनके लिए, मतलब पहल कर रही हैं ये, हर मौका देखती हैं कि हाँ कब युवराज को नज़दीक लाया जाए। बहुत प्रेम करते हैं, दोनों प्रेम करते हैं। युवराज भी आप चेहरा देखिए तनिक भी खुश नहीं है, देवी Ahilya से नाराज़ हैं इसलिए भी खुद से नाराज़ हो रहे हैं। दोनों एक दूसरे बेहद प्रेम करते हैं, बेहद सम्मान करते हैं एक दूसरे का। हाँ, थोड़ी मोटी बातें जो है होती रहती है, मगर देवी Ahilya जो प्रयास कर रही है, जिस तरीके से प्रयास कर रही है, तो ये नाराज़गी इनकी ज़्यादा देर तक नहीं रहेगी। ठीक है, सब भोजन ग्रहण कर लेते हैं। और क्या होता है, अब हरकू बाई की बातें भी सोचती हैं गौतम भाई साहब की हाँ बात तो ठीक कह रही हैं। फिर क्या होता है, फिर वही होता है, देवी Ahilya भोजन के बाद में पहुंच जाती हैं युवराज के कक्ष में। युवराज अपना काम कर रहे होते हैं कुछ हिसाब किताब का। देवी Ahilya आज्ञा मांगती है अंदर आने की। युवराज कहते हैं देवी Ahilya आपको आज्ञा की आवश्यकता है, आप जब चाहें अंदर आ सकती हैं, और वो भी मेरे मतलब। फिर वो कहती हैं ठीक है, मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। युवराज कहते हैं मुझे भी आपसे बात करनी थी और आज सुबह। फिर कहते नहीं आप बताओ क्या है। देवी Ahilya बताती है कि जागीरदार हैं, उनके बारे में शिकायतें आ रही हैं और बहुत सारा उनका लोग जो है अभी खजाना बढ़ गया है। किस तरीके से जैसे धना सरदार किया करते थे अवैध लगान की वसूली, वैसे ही वसूली भी हो रही है, मगर ये अनाज के रूप में नहीं हो रही, पैसे के रूप में नहीं हो रही, ये हो रही है वस्त्रों के रूप में या फिर और जो कीमती सामान है उसके रूप में अवैध वसूली हो रही है वहाँ पर। और इतना ही नहीं, हथियारों का काला बाजार भी हो रहा है, जमाखोरी भी हो रही है और साथ में व्यापार भी हो रहा है। तो ये, और मुझे कुछ महिलाएं वहाँ पर आई, मुझसे मिली, जिन्होंने मुझे ये बात बताई। कोई सबूत तो नहीं है, कोई गवाह भी नहीं है पक्के तौर पर, मगर यदि हम जांच करें और आप इसकी जांच कीजिए उस जागीरदार में बहुत गड़बड़ है और मालवा का अहित हो रहा है, तो जो व्यापार हो रहा है अवैध, उसको रोकना बहुत ज़रूरी है। अब युवराज खंडेराव कहते हैं वो इंसान बहुत अच्छा, मैं जानता हूँ। कहते हैं अच्छा नहीं है, शिकायतें आ रही हैं। फिर वो कहते हैं मैं अपने आप देख लूँगा इस पूरे मामले को, तुम जाओ यहाँ से। देवी अहिल्या कहती हैं आपको जल्दी करनी होगी। तब वो कहते हैं कि नहीं Ahilya तुम जाओ यहाँ से, और मैं जानता हूँ वह इंसान अच्छा है, मगर फिर भी मैं अपने तरीके से इस पूरे मामले को सुलझा लूँगा, देख लूँगा इसको, तुम जाओ यहाँ से। हाथ जोड़े कहते हैं देवी Ahilya को। अब देवी Ahilya वहाँ से आंसुओं के साथ में वापस लौट जाती है। और अब गुन्नू जी की नींद उड़ी हुई होती है। उठते हैं, पानी पीना चाहते हैं, तभी आवाज़ आती है कि कौन है वहाँ पर, कौन है वहाँ पर। उनके सैनिक चिल्ला रहे होते हैं और फिर एक सैनिक आता है। गुन्नू जी भी खाली हाथ होती हैं, कुछ नहीं सुन पाते कि कौन है, ना देख पाते हैं। सैनिक आता है, लखोटा थमाता है, कहते हैं कोई भाग गया, लखोटा फेंक करके दिखाई नहीं दिया कौन था। देखते हैं क्या पाते हैं, पाते हैं कि हाँ देवी Ahilya पीछे पड़ी हुई है। युवराज खंडेराव का साथ हो ना हो, मगर देवी Ahilya इस मालवा राज्य के अंदर जो भी अवैध काम हो रहे होंगे उनको रोक कर रहेगी। समझ जाते हैं, भाव इसी तरह के होते हैं। और फिर कहते हैं कि अब तो देवी Ahilya पर कड़ी नज़र रखनी पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ देवी Ahilya पर ही ध्यान देना पड़ेगा, तभी मैं यानी गुन्नू जी बच सकते हैं। फिर क्या होता है, फिर दिखाते हैं महल के अंदर देवी Ahilya अपने जो भी कार्य होते हैं उनमें लगी हुई होती है और HarkuBai उनसे बात कर रही होती है। देवी Ahilya को वो कहती हैं कि देखो Ahilya, सच सच बताना किस मिट्टी की बनी हो तुम, तुम्हारी आंखों में आंसू ठहर नहीं रहे हैं और कोई भी काम आंसुओं में बह नहीं रहा है, सारे तुम काम कर रही हो और कमाल तो ये है तुमने स्नेह भोजन भी अपने हाथों से बनाया। तो वो कहती हैं हाँ, क्योंकि बाबा साहेब और गौतम भाई साहेब की ये परंपरा है और मेरा तो ये ख्याल है, मेरा ये विचार है कि उन्होंने जो भी काम शुरू किया है उसे आगे ही बढ़ाऊं, उसे रुकने ना दूं। और स्नेह भोजन तो यहाँ की परंपरा रही है, गौतम भाई साहेब हो या फिर मल्हार राव सूबेदार जी, वो इस पर खास ध्यान देते हैं और उनके द्वारा किया गया कोई भी काम मैं यूं ही आगे बढ़ाती रहूँगी। और मैंने तो यही चाहा है कि वो कभी भी उनको नाराज़ ना करूँ, दुखी ना करूँ, और जो भी वो सोचते हैं, जो भी वो करते हैं, वही मैं करती रहूँ। उन दोनों को मैं कभी भी निराश नहीं कर सकती, ना किया है और ना करूँगी। और ये सारी बातें सुन रही होती हैं गौतम भाई साहेब ऊपर, और फिर स्नेह वो भी बस न्यौछावर कर रही होती हैं, मन ही मन आशीष दे रही होती हैं देवी Ahilya को, और ख़ुद के लिए सोच रही होती हैं मैं क्या अनर्थ करने जा रही हूँ। अब देवी Ahilya के पास में कुछ औरतें आती हैं, उनको देवी Ahilya उनका काम संभाल देती है, समझा देती है कि ये काम आपने करना है, ये काम आपने करना है, आप जाइए, ठीक है। मतलब कि पूजा की तैयारी हो या फिर कोई भी व्रत हो, जितने भी काम हैं, मेहमान आए हुए हैं उनके लिए, और जो भी गुड़ी पड़वा की तैयारियां हो रही हैं मालवा के अंदर, हर इंसान तक जो एक एक सिक्का जाना है और निमंत्रण पत्र जाना है, हर चीज़ की वो बारीकी से ध्यान रख रही है और ख़ुद कर भी रही हैं। बहुत सारी जिम्मेदारियां दरबार की भी निभा रही हैं, बेशक दरबार में जा नहीं रही मगर काम कर रही हैं, साथ ही घर का रसोई का भी अच्छे से ख्याल रख रही हैं। और फिर गौतम भाई साहेब वहाँ से कहाँ चली जाती हैं, अपने कक्ष में चली जाती हैं, सोच रही होती हैं यही बातें। और द्वारका भाई साहेब आती कहती हैं हाँ अक्का साहेब आप यहीं मिल गई, अकेली हैं, अच्छा हुआ, क्योंकि हम दूसरों के सामने तो बात कर नहीं पाते, वहाँ तो गैर होते हैं। और कहती हैं क्या सोचा आपने, देखिए सच है, यदि मेरी कोई संतान होती ना, लड़का होता ना, तो मैं तो पार्वती के लिए बस रिश्ता शादी कर ही देती दोनों की, जरा भी नहीं सोचती, आप भी मत सोचिए। वो कहती हैं देखो बहुत बार तुमसे कहा है द्वारका मैंने, इतनी जल्दी नहीं होती ये चीज़ें। वो कहती जल्दी क्या है, इतनी अच्छी लड़की मिल रही है और पार्वती से अच्छी लड़की युवराज को मिल नहीं सकती। तभी पीछे से देवी Ahilya बोलती है ऐसा है। अब दोनों हैरान रह जाती हैं, अरे क्या हुआ, कहीं सुन तो नहीं लिया। फिर देवी Ahilya आगे आती हैं और कहती हैं आप दो ग्रामों के नाम लेती हैं, कहती हैं आपके अधिकार क्षेत्र में है और इनकी लगान आ चुकी है, 3 लाख के लगभग है, आप अपनी मोहर लगा दीजिए। तो हस्ताक्षर रूपी मोहर जो लगाना चाहती हैं गौतम भाई साहब, तभी द्वारका भाई साहब कहती हैं आप जांच तो लीजिए, देख तो लीजिए सही है ना। तब गौतम भाई साहब कहती हैं कि देवी Ahilya इन कामों में कोई गलती कर ही नहीं सकती, इससे गलती हो ही नहीं सकती। फिर वहाँ से देवी Ahilya चली जाती हैं और वो कहती हैं गौतम भाई साहब द्वारका भाई साहब को कि बेशक कैसा भी माहौल बना हो मगर अभी भी रिश्तों में जो है बारीक सी डोर बाकी है। ठीक है, बहुत समझाती है, कहती कर दो बस रिश्ता कर दो, फिर ये चले जाएंगे त्यौहार के बहाने, गुड़ी पड़वा के बहाने मैं इनको बुला कर लाई थी, त्यौहार होते ही चले जाएंगे, फिर किस बहाने से इनको रोकूंगी, बस उससे पहले आप कर दीजिए इनकी शादी, बात पकड़ लीजिए, या मैं चलाऊँ बात, आप हाँ कर दें बस एक बार। वो कहती हैं रुको ठहरो। और हाँ, देवी Ahilya कहती हैं गौतम भाई साहब को जाने से पहले कि आप दोनों जो हैं अभी भोजन कर लीजिएगा, निहारी ले लीजिएगा और मैं मंदिर जा रही हूँ। तब गौतम भाई साहब कहते हैं तुम निहारी नहीं लोगी? वो कहते हैं युवराज आ जाएं पहले वो ले लें उसके बाद मैं लूँगी। अब देवी Ahilya के लिए वो समझ जाती हैं, देखो कितनी आदर्श बहू है, कितना मतलब पति का भी ख्याल रखती है, घर का भी काम रखती है, ख्याल रखती है, और वो द्वारका भाई साहब को मना ही कर देती है। ठीक है, एक बार तो रोक देती है, मगर फिर क्या होता है, देवी Ahilya मंदिर में होती हैं, सारजा वहाँ पर होती है, फूल लिए होती है, देवी Ahilya फूल उनसे मंगवाए थे उन्होंने और सारा जो भी फूलों का काम था वो कर रही होती है, साथ में बातें भी कर रही होती हैं और कहती हैं कि आज ही हमने ये सब करना है। और वहाँ पर कौन आते हैं, गुन्नू जी आते हैं, घोड़े पर देखते हैं सारजा, कहते हैं हाँ सारजा ही है सहेली देवी Ahilya की और यही है जो खबरी का वही काम करती होगी और सारी बातें आकर के बताती होगी। तो मुझे बस यदि इस काम को अंजाम देना है, देवी Ahilya से बच के रहना है, तो सारजा जहाँ भी जाती है इसकी परछाई बन के रहना होगा। और घोड़े को वापस मोड़ लेते हैं। अब देवी Ahilya की सहेली सारजा पर वो नज़र गड़ा के रखेंगे। और वहाँ पर देवी Ahilya पूजा करती है, प्रार्थना करती है कि आज जो मैं काम करने जा रही हूँ उसमें मुझे सफलता देना, नया काम है। तब पीछे से पार्वती बोलती है कि हाँ, घंटी बजाती है पहले मंदिर की और कहती है हाँ शिवजी से जो आपने बात कही वो मैंने भी सुन ली है, कौन सा काम करने जा रही हैं आप। अब क्या कहेंगी देवी Ahilya या सारजा कुछ बोलेगी तो कल बताएंगे, कल के एपिसोड में दिखाएंगे।